नमस्कार, MQNK इस खास कारी करेम आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ इविजानशन जोशी 36 गड़ कॉंग्रेस में विवाद अभी खत्म नहीं हुआ है राजी के मुख्यमंतरी भूपेश पखेल और स्वास्यमंतरी टियस सिंग्देव के बीच 36 का आंकड़ा अभी भी बरकरार है 36 गड़ में दिसंबर 2018 में जब कॉंग्रेस की सरकार बनी थी तब सीम कौन होगा इसे लेकर जबरदस खिंच्टान हुई थी मुख्यमंतरी पद के चार दाविदारों के बीच कॉंग्रेस हाई कमान ने भूपेश पखेल को चुना था ये भी चर्चा हुई थी कि धाई साल में दूसरे दाविदार यानि टियस सिंग्देव को सीम बनाये जाएगा हालां कि बगेल ढ़ाई साल वाले किसी फॉर्मूले से लगातार इंकार करते रही इसी बात को लेकर अब विवाद इतना बढ़ गया है कि सीम और स्वास्य मंतरी के बीच 36 का आकड़ा नजार आने लगा है पिछले दिनों इसी को लेकर भूपेश पखेल टियस सिंग्देव दिल्ली पहुँचकर राहुल गांदी से मुलाकात की दोनों के समर्थक विधायकों ने भी दिल्ली में डेरा डाला लेकिन सुला नहीं हो सकी अब एक बार फिर मंदरी टियस सिंग्देव एक बार फिर अचानक से दिल्ली जा पहुचे है वहीं दिल्ली से कुछ वरिष्ट नेताओं के परिविक शक बन कर रायपूर आने की भी चर्चा है अलांकि सिंग्देव की और से बताया गया कि वे पारिवारिक कारणों से दिल्ली जा रहे हैं एक दिन बाद लोट आएंगे अगस्त के शिरुआ से लगातार दिल्ली में जमी रहे सिंग्देव शनिवार रात को ही रायपूर लोटे थे उस दिन उन्होंने बताया था कि वे भागे कामकाच पर ध्यान रखते हुए विहाई कमान के फैसले का इंतजार करेंगे वैसीम भूपेश पखेल ने राहूल गांदी के प्रसावित बस्तर दोरे के तैयारियां शुरू कर दी है और उन्होंने प्रशासनिक अधिकारियों के साथ तैयारियों की समिक्षा कि बताया जाता है कि भूपेश ने कॉंग्रेस के सभी विधायकों को राहूल गांदी के सामने मौजूद रहने के निर्देश दिये है दो तिहाई भ़मत के बादू भी अनरणाई की स्थिती में है क्योंकि Giroud में दिल्ली से बूलावा आता है कि सरकार बदलने वाली मुख्य मंत्री चले जाते हैं स्वास्त मंत्री चले जाते हैं तो ये जो निर्णाई की स्थिती है उससे 36 गड़ भुगत रहा है सरकारी अस्पतालों में सामान नहीं है मरीजों का इलाज नहीं हो रहा है बहुत दुखदाई स्थिती है जनता तरही तरही कर दी शड़कों के हालत दैनी है ये सत्ता का संगर्ष कॉंग्रेस का ये 36 गड़ गर्क कर दिया है इस सत्ता के संगर्ष में एक तरफ टिय सिंग्देव एंट कंपनी है तो दूसरी तरफ भुबेश बखेज जी है बड़ा ही विची तरह सत्ता संगर्ष चल रहा है कॉंग्रेस की यह मैजाटी है उसके बावजूद भी विकास के काम ठप पड़े हुए है सभी लोग हफते दर हफते दिल्ली जा रहे हैं पाल चुके आ रहे हैं तो सत्ता के संगर्ष में जनता का बहुत मुख्तान हो रहा है और यह केवल इसकी दोशी है तो कॉंग्रेस पर्टी दोशी है कॉंग्रेस की अलाकमान दोशी है तो सत्ता का यह संगर्ष दूर हो और भारती जन्ता पर्टी सड़क के लड़ाई लड़ेगी सदन में इस बात उठाईगी तो 36 गड़ में फिर से एक बार सियासत में हल्चल तेज हो गई है स्वास्तमंत्री टीएस सिंग्देव का अचानक से दिल्ली जाना कहीं न कहीं सवाल खड़े कर रहा है और सियासी गलियारों में इस बात की भी चर्चा तेज हो गई है कि अब आगे क्या होगा क्योंकि धाई-धाई साल के फॉर्मूले को लेकर लगातार सीम भूपेश पगिल पहले इंकार करते रही लेकिन अब जिस तरीके से टकराव देखने को मिल रहा है यूँ कहें कि 36 का आंकड़ा 36 गड़ में देखने को मिल रहा है उसकी तस्वीर साफ हो गई है और इसी विशय पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ 36 गड़ ब्यूरो हैड विभाश कुमार जहाज जुल चुके है विभाश जी ये जो पूरा एक सियासी तस्वीर इस वक्त हमारे सामने देखने को हमें बिल रही है क्या कुछ कहेंगे इसके बारे में आप जी तो अब ये जैसा कि खुद थी है सिंदेव जी ने कहां कि ये पूरा मामला ओपन हो गया है अब खुला हो गया है कि हाइड़ास ची जो बात थी वास्ना में थी या नहीं थी और तितो किस सिच्टर पर थी उन्होंने भ्ये गहा क्या इक पॉराटी हाइक मान से उनकि सारी बात हो गई है कि उन्हें किस तरह से काम हने आगे जो हाइकमान के निरोगा उसी का पालन किया जाएगे और उन्हें ये भी गहा कि विधायक भी निश्चे तरुप से हाईकमान के कहने को मानेंगे तो भुपडिश बखेल जो खेमे केक मंत्री है रविंद चौबे उन्होंने भी ये कहा कि नहीं सारे विधायक हाईकमान के हर निर्देश का पालन करेंगे तो इस तरह से अब ये लगवग तेह हो गया है कि हाईकमान जो भी तेह किया हो आने ले तीन या चार तरिक को जब रहुल गानरी जी का दोरा होगा चत्रिजगर में और यहां परिविक्षर के लुपनों उस दिन आजे माकरन जी मौजूद रहेंगे तो उस दिन सारी बात तेह हो जाएगी अभी तो सब परदे के पीछे से तैयारियां चल रही है जहां तक महौल की बात है तो तीस सिंग्डे के बंगली के बाहर 30-35 कारें खड़ी रहती है दिन भर में आते जाते रहते हैं और काफी प्षील गहमा गहमी है ये एक जो राजनीती के हवा है उसको जेकर कोई भी प्रेक्षा के अंदाजा लगा सकता है कि तस्वीर करूख आखिर क्या होने वाला है जी दिवान शो विभाष जी क्या ऐसी आशंका जताई जा सकती है कि जो टी एस सिंग्देव हैं वो बीजेपी में शामिल होंगे ये ऐसी तो कोई बाती है उन्होंने इसको बहुत ही बेवान जल से कहा है कि वो जोट्रादित्य सिंध्या के कदम पर नहीं चलेंगे और अगले सौ जन्मा तक वो कॉंग्रेस में रहेंगे ये उन्होंने कई बार कहा और वो कैती मेरा क्हांडान कॉंग्रेसी है मैं विचार से कॉंग्रेसी हूँ मैंने हमेशा कॉंग्रेस की राजनिती को उस विचार को पसंद किया है मेरे जो मिजास के नुरूप लगता है मुझे तो बीजेपी में जाने का तो खेज कोई सवाल ही नहीं होता और विधायकों कर वे उन्हें समर्थन है ये तो जो पार्टी के बड़े सेक्षक आते हैं महासाची विस्तर की लोग या जो पार्टी जिनकों भीजती है वो जो विधायकों की बैठक लेते हैं अलग अलग ज़ाय लेते हैं तो जाहिर जब उन्हें निता चुन लिया जाएगा यदि कहीं चुना जाता है तो ज़िपाटी हाईकों की बनाना है तो फिर पार्टी हाईकों की निर्देश का पालन तो वो खड़ेंगे ये एक बात है विभाष जी पंजाब कॉंग्रेस में भी हमने देखा कि कॉंग्रेस में कला मची हुई है और इसके बाद राजिस्थान में भी ऐसा देखने में आया था और मद्य प्रदेश में तो सरकार ही पलड़ गई तो 36 गड़ में भी इस तरह की तस्वीर सामने आ रही है तो क्या कारण है कि कॉंग्रेस में अंतर कले जो है वो खत्मी नहीं होती है और वो बार बार इस तरह की बातसे सामने आती है है कि एक मंतरी दूसरे मंतरी के बीशमें 36 गए चलता रहता है कॉंग्रेस में अभी यह जो ही यह कि राज़े सरकारों में जो नेतरिट है इसके खिलाब अंतर भी हो तो हर जाजिव में देखने को मिल राजिस्थान में भी फंजाब में भी जो एक और रहती है जिसकी वहता का अच्छा तेज हो पोई भी एक और पैरलिल लीडर उसको जोता है कि मुझसी भी एक मुभवा मिलना चाहिए पार्टी हाई कमान ने राजिस्थान में कहते हैं कि यह साची पाइलेट की रिए या जो तो हमें नहीं वालूं क्योंकि यहां से बजानना कटीन भी होगा वहां के छित्री राजिस्थी के एक्वेशन या समीकरन होत कि नहीं अपनाई तो पार्टी को इसका नुक्सान हो सकता है यह यह मैं कहना चाहता हूं विभाय शी यह जो पूरी तस्वीर है से जंता भी देख रही है आपको क्या लगता है कि कहीं न कहीं एक गलस संदेश भी तो जा रहा है जंता में यह बात तो सही है कि एक जो इनकी नहीं सुना था कि उनमये पार्टी में अंतर कलर हो जाए और जो कंदां की आदवाचियों की इरामेनों की जहीत की योजना है पिर वह कहीं अचानक उनकी प्राफिर्श स्जाब जा बजञाए और और योजना को ज़ादा बजट देकर उसको प्रासिता से लागू कर विभाज जी जो आगामे दोरा है राहल गांधी का उसको लेकर किस तरह की तैयारियां की गई है रायपुर में? अगर वो पालोगामे बेति के बड़े नेता हैं और अगर उने बाविश में एक राष्टी नेत्रितो के रूप में भरना है तो उन्हें जनता से तो समात लोगतंतर में चाहिए अगर वो कर रहे हैं तो यह बहुत अची बात है और जनता से राहे लेंगे तो वो यह विभाज जी इसी बीच में ये बात भी सामने आई है कि सीम भूपेश बगेल ने अपने सभी विधायकों को ये कहा है कि जिस दन राहूल गांदी आएंगे सभी वहाँ पर उपस्त रहें मौजूद रहें तो इसे लेकर किस तरह की वहाँ पर तैयारियां की गई है रायपूर में हाँ अभी दो बार ऐसा हुआ कि विधायकों की बैट एक भी हुई कुछ द्रियों को भी इस काम में लगाया गया कि अब जब राहूल गांदी आएंगे तो उनके सामने किसी भी तरह का कोई कोई ऐसा जो शक्ती फ्रडर्शन या कोई अपनी राय अलग सिर्यक्ट करने माला काम यह नहीं होना चाहिए वो अगर उन्हों होगा तो राहूल गांदी एक प्रापर चैनल के तरीके से जो बीच में जो प्रदेश कंगरेस सध्याक्ष होंगे उनके माल्धियम से या जो पार्टी के प्रभारी है पुनियां जी या राश्टी सर्चीव जो 36 कामकार देखते हैं उनके माधिन से मिधायक मंतर अपनी बात राहुल गांदी के पहुंच आएंगे ये जरूर हो सकता है लेकिन सीरी जाकत के राहुल गांदी से मिलेकर अगर के इसे कुछ कहना हो तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत शोगनी बात नहीं होगी और इसी को स्ट्रीम लाइन करने के लिए अभी जो परिवक्षग इस्तर के जुनितार है जैसे अजय माकंजी आएंगे दो तारिक को तो वो यही सब्ताय करेंगे कि रहुल गांजी के सामने अगर कोई बात रखनी भी है तो किस शालींता के साथ एक मर्यादक साथ रखी जाए ये इस बात के तैयारी हो रही है जै विभाज जी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुन्डे के लिए तो आज हम जिस विशर पर चर्चा कर रहे हैं टी-एस सिंग्देव स्वास्ति मंत्री टी-एस सिंग्देव का अचानक से दिल्ली जाना और फिर इस तरह की बात सामने आना पहले तो ढ़ाए ढ़ाए साल के फॉर्मूले को लेकर के बात हो रही थी जिससे सियम भुपेश पहगिल इंकार करते रही के नहीं ऐसी कोई बात नहीं है लेकिन अब ऐसा सुनने में आ रहा है कि कांग्रेस साथ राहुल गांदी खुद बराए पूर आने वाले हैं और विधायकों को यह कहा गया है विधायकों को ये कहा गया है कि उस दिन वे सभी उपस्तित रहें और इसी विशय पर अधिक चर्चा के लिए हमारे साथ एक और खास महमान बरिश्ट पत्रकार नागेंदर वर्मा जी जुड़ चुके हैं नागेंदर जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका इमकेन में नागेंदर जी ये जो पूरी सियासी तस्वीर इस वक्त सामने आ रही है जिस तरह इसे बाते हो रही है पहले धाई-धाई साल के फार्मूले की बात हुई फिर सीम भूपेश वगिल निकागनी ऐसी कोई बात नहीं है और अचानक से स्वास्तमंत्री टियास सिंग्देव का दिल्ली जाना तो आप इसे किस तरीके से देखते हैं इस पूरे सियासी तस्वीर को आप इसे कैसे देखते हैं सब्सक्राइब की राजनीती में ये अपने आप में एक बहुत ही अजबुच घटना है ये बाते जब प्रदेश के मुक्यमंत्री बुपेश वगिल बने थे उसका मैंसे ये बात कहीं से उट आई थी कि ये सरकार जो है राज्ज में वो दो बार में काम करेगी एक बार बात कहां से उटी कैसे उटी ये अभी तक कि इसका कहीं कोई सच के नजर नहीं आता लेकिन ये बाते आगे चलती रही और अब जब की सरकार में अपना दो साल का कारेश पुरा किया है उसके बात अचानक ये बाते फिर से दुबारे से आई और कहा ये जा रहा है कि इसमें खाई कमान की मंसा थी कि वह प्रदेश में सरकार दो मुख्चमंद्री के नेट्रित में चलाने की बात आई थी और ये बात बार बार उटती रही और जो टीएस की देओ हैं उनके समर्षक जो हैं वो इस बात को लेके बार बार इस तरीके का माहौल बनाए और खास तर पर दो साल पूरे होने के बाद को इस बात में बहुत जोर पकड़ा और इसमें प्रदेश में प्रतिपक्त भाजपा ने भी कही न चहीं बहुत बड़ी जिल्ली के दौरे पर निकलते हैं और यह आज की घटना यह कि पीएस की दियो एक बर फिर से दिल्ली गये हैं वहां से लोटने के बाद भुपेज बगिल जिस तरीके से आस्वस्त दिख रहते कि अब तक वही मुक्षमंत्री बने रहेंगे वहीं दूसरी तरफ पीएस की सब्सक्राइब के दुबारा वहां जाने से एक बर फिर पे नए नए कयात राजनेतिक लगाया जा रहे हैं कि आगे क्या परिस्कितिया बनती है और क्या होता है अलेकि बहुत सारे लोगों की सोच यह है कि कांग्रेस में सारे निर्णे जो हैं वहाई कमान के दौरा लिये जाते हैं और अंति तक कि यह पता नहीं चल पाता कि क्या फेर बदन हो जाएगा तब बना था शक्तिस गड़ तब भी मुक्ष मंत्री के चैन में को लेके इसी तरीके की बहुत सारी बाते हुई थी और अंतिता बड़े दिग्ज़ों को किनारे लगाते हुए तजकाली मु जो बना हुआ है तो कहीं न कहीं जनता में एक नकारात्मक संदेश भी तो जा रहा है इस पर आप क्या कहें बिलकुल बिलकुल ये परिस्थित्यां तो बन ही गही हैं देखिए बाटपा के पंदरा साल के सासन के बाद जनता ने एक बदलाओ किया था और वोड़े के कांग कर वी rebel के न ला जनता और वाक हैं तो और जनता के उन को लिए को होती है तो फार्टी सारे विधायक जो है वह अपने हाप उसके परती द है बहु तो क्रकारा प्रकारे of और हाई कमान की बाचों का उनके निर्डाय का पूरा से समर्थन किया जाता है लेकिन ये परिस्टितिया जो बन रही है वो पर फिर से जनता में जा रहा है कि पार्टी सही डंक से काम नहीं कर पार ही जो उनकी अपेश्चा है थी नागेंदर जी पहले बिल्कुल ऐसी ही तस्वीर पंजाब में देखने को मिली उससे पहले राजस्थान में भी ऐसा हुआ था और मद्रदेश में तो सरकार ही गिर गई थी और अब 36 गर्ण में हो रहा है तो क्या कारण है कि बार बार कांग्रेस के अलग अलग राज्यों से की खबरे आती हैं जो एक अंतर कले है वो कभी खत्मी नहीं होती है आपको क्या लगता है कि क्यों ये अंतर कले कांग्रेस के बीच में है और क्यों ये खत्म नहीं होती है मुझे लगता है मैंने अपने जो अनुभाव से देखा कांग्रेस के जो दिगज नेता थे जो सुरू में सारी योजनाओं को बनाते थे और पार्टी के हित में काम किया करते थे उनका मार्ग दरसन अब सहीं तरीके से मिल नहीं पा रहा है और वरिष्ट नेताओं की उपे करनी पड़ रही है कहीं उन्हें राश्ट्रिस्टर की पार्टियों से मात मिल रही है तो कहीं ठेतरी पार्टियां भी कांग्रेस को किनारे लगा रही है तो इस बात पर पर पार्टी को निरंतर मंधन करना चाहिए कि वो इस तरीके की गल्तियां हो क्यों रही है और क्यों इसका क्या तरीके से बदलाव किया जाया और इसके मन्ठन हो की परिस्थितियां अच्छी बने जी नागेद्र जी कॉंग्रेस जो है ये देश की सबसे पुरानी पार्टी है तो क्या ये कहा जाया कि कॉंग्रेस बटक गई है मुझे लगता है कि ये आपकी बात कुछ ख़त तक सही है पार्टी के जो सिद्धान से उसके काफी कुछ बदलाव आया है और जन्ता की अपेच्छा जो है एक पुरानी पार्टी से जिसमें देश की आजादी की लड़ाई में एक मात्वण भूमी का निभाई थी वो किस तडिके से जन्हित के काम कर रही है वो देखना चाहती है और उसके पाज़ाव भी चाहती है तो बहुत सारी चीज़े ऐसे हो रही है जो जन्ता पचा नहीं पा रही है और इसलिए जन्ता हमेशा कांग्रेस के पती एक नकारात्मक भावरक्ती चादी जा रही है उपर से दिक्कत यह आ रही है कि जहां कांग्रेस को मौका दिया जाता है अगेंद्र जी अंतर कले की जब बात चली है तों अंतर कले की बात कॉंगिरेश में भाजपा में इसको एक कुछल प्रबंधन कहा जा सकता है उसमें जो नेता दिल्ली से जो बोलते हैं वो आखरी सिरे तक आखरी इकाई तक भाजपा के आखरी कारे करता तक एक ही भासा एक ही सूर एक ही वाणी पर बात होती है वहीं कांगरेस का हर नेता अपने आपको बड़ा जिम्मेदार समझता है और अपने इस तर पर वो बयान देता है तो कहीं न कहीं ये नेत्रित तुमें कोई चीज़ पे मन्ठन होना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है और ये अनुसासन क्यों नहीं बना रहे पारा है पार्टी म तो नागेंदर जी ये कहा जाए कि भाजपा का जो संगठन है वो ज्यादा मजबूत है और कांगरेस को थोड़ा संगठन पर काम करने की आवशक्ता है और इसके लिए जबतकि कि वो जन्ता के बीच जाकर करता हूं, हम ये देख रहा है कि जहाज जहाँ प्रदेस में कांगरेस का साथन है, वहाँ संवाद हिंता की स्टी बन जाती है। वहाँ के कार्टा जो है वो उपेखित हो जाते है पार्टी के बड़े निताओं से कि इस तरीके से कॉंग्रेस निजात पा सकती है जो अंतर कले कॉंग्रेस में मची हुई है उससे निजात कैसे पा सकती है कॉंग्रेस इसके लिए मुझे लगता है कि लगातार सीविर होने चाहिए कारकरताओं के साथ सीविर समवाद इस्थापित होना चाहिए और जो वरिष्ट नेता हैं उनका मार्ग दर्सन लिया जाना चाहिए कि ये एक कारन बन सकता है कांग्रेस को फिर पर स्ठाईटि और मजभूती देने के लिए तो नागेंद्र जी आप ये कहना चाहते हैं कि जैसे बीजेपि में प्रिश्मार कारिकर्म चलते रहते हैं साल भर बीजेपी अपने प्रेस्टिशनल कारिकरम चलाती रहती है हाला कि उसके वारे में ये कहा जाता है कि बीजेपी तो चुनावी पार्टी है और वो 24 गंटे 12 महें चुनावी मोड में रहती है ऐसा कॉंग्रेस के लोग कहते हैं तो क्या कॉंग्रेस को भी उसी पद्धि करना चाहिए और उनका काम जो है वो दिखना चाहिए और बार बार ये निरंतर कारिया होते रहने से और चिंतन सीविर से मुझे लगता है कि कार्यकरताओं की भी प्रभुजता बढ़ती है और उनका आत्मी स्वास बढ़ता है नागेंद्र जी बहुत-बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए तो आज हम जिस विशर पर चर्चा कर रहे हैं 36 गड़ कॉंग्रेस को लेकर के 36 गड़ कॉंग्रेस में मचे सियासी घमासान को लेकर के धाई-धाई साल के फॉर्मुली के पहले बात हुई और फिर उस बात से उख्यमंत्री भूपेश बगे जा रहे हैं और फिर ये बात भी सामने आ रही है कि कॉंग्रिस नेता राहूल गांधी बहुत जल्द रायपूर का दोरा करेंगे और इसी विशे पर अधिक जानकारी के लिए दिक चर्चा के लिए मेरे साथ एक और खास महमान जुड़ चुके हैं बीजेपी प्रवक्ता राजीव चक्रवर्ती राजीव जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका MKN में राजीव जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका MKN में राजीव जी क्या आप तक मेरी आवास पहुंच रही है राजीव जी ये जो पूरी सियासी तस्वीर जी राजीव जी आप तक मेरी आव पहुझ रही है राजिव जी से लगता हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है तक्निकी खामी की वज़े से उसे हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है आज हम बात कर रही हैं 36 गड़ कॉंगरेस के बारे में 36 गड़ कॉंगरेस में जो सियासी घमा सान मचा हुआ है उसे लेकर कर आज हम चर्चा कर रहे हैं क्योंकि ये एक बड़ा ही खास एहम मुद्दा है और इसी विश्य पर चर्चा के लिए मेरे साथ एक और खास महमान जुड़ चुके हैं बीजेपी प्रवक्ता राजीव चक्रवर्ती राजीव जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका एमकेन में राजीव जी क्या आप तक मेरी आवाज पहुच रही है राजीव जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका एमकेन में राजीव जी ये जो पूरी सियासी तस्वीर इस वक्त हमारे सामने आ रही है क्या कुछ कहेंगे इसके बारे में अचानक से स्वास्तमंत्री टीयस सिंग्देव का दिल्ली जाना और फिर इस तरह की बात सामने आना कि 36 का आंकड़ा चल रहा है स्वास्तमंत्री के बीच में क्या कुछ कहेंगे इसके बारे में बिल्कुल निश्यत रूप से बहुत ही वहावार सिती है प्रदेश में विकाते करें खबड़े हैं और हर हबते खो या छुआ छुआ छुई का खेल दर जंपत के दोरा इन दोनों मंतियों के दोर किया जा रहा है और बार बार एक जो रक्ता कशी है तिर्फ उटा हुआ है राजनीटी का चकर भी हुए चल पड़ा है और इसके अगर कोई प्रभावी करो तो आम आज भी प्रभाइश हो रही है बहुत भयावर सिती है और एक विकट और अनिलाई की सिती है जी राजीव जी जो राहुल गांदी का आगामी दोरा है राइपूर का उसके बारे में क्या कहें गया जेकिए ये दोरा और कुछ नहीं है ये फ्रीव स्वायर की कवायन है जी प्रकार से युद्र चल रहा है दोनों गुटो के लिए टिये सिंग्डेव जी के गुट और मुख्यमंद्री जी के गुट जो लड़ाई चल रही है उस लड़ाई को ठामने के लिए क्योंकि पिये सिंग्डेव जी भी देर डाले वे हैं और उस पेज बगेज जी ने भी अपना शक्ती प्रदक्षन किया दिली में जाकर और यहां पार राइपूर में तो दोनों के पीच में जो लड़ाई चल रही है और कॉंग्रेस का इन इखंडितना हो जाए एक विभाजन के ओना चल पड़े जिस प्रकास पे मम्दात अनर्जी जी अलग हो गई थी एक जिहास है कांग्रेस का इस प्लाइट हो बीज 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 में विभाजन होते रहत और चर्चा करने के लिए तो आज हमने चर्चा की है इस विशेपर 36 गड़ 36 गड़ कॉंग्रेस में जो सियासी हलचल मची हुई है इस वक्त अचानक से स्वास्यमंत्री टीएस सिंग्देव का दिल्ली जाना और फिर इस तरह की बात सामने आना जो धाइड़ाई साल का कहीं न कहीं गुडबाजी बहुत ज्यादा है कॉंग्रेस में और ये जो गुडबाजी है ये कहीं न कहीं एक गलत संदेश जा रहा है जनता के बीच में तो आज हमने इस खास विशे पर चर्चा की एक बार फिर कल एक नए विशे के साथ हाजर होंगे तब तक के लिए आप एमकेन को सोशल मीडिया प्रेटफॉर्म जैसे यूट्यूब, फेस्बुक, क्विटर और इस्टाग्राम पर भी फालो कर सकते हैं खबरों का सिसला लगातार जारी है आप बने रहें एमकेन के साथ हमस्कार